तो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने favourite English learning channel scholar English पर। मेरा नाम है दीपिका कुमावत और मैं इस चैनल पर वेरियस कॉम्पिटिटिव और स्टेट एग्ज़ाम्स के लिए English सब्जेक्ट टीच करती हूँ। दोस्तों, आज का ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन और हायर एजुकेशन के लिए English literature सब्जेक्ट को प्रिपेयर कर रहे हैं। आज के इस वीडियो में हम English literature के एक लिटरेरी टर्म को एक्सप्लोर करने वाले हैं जिसका नाम है social novel. तो आइए समझते हैं कि social novel यानी क्या होता है। तो बेसिकली social novel उसे कहा जाता है जिस नॉवेल में सोशल, पॉलिटिकल और रिलीजियस प्रॉब्लम के बारे में लिखा जाता है। ये नॉवेल फिक्शनल होता है यानी कि पूरी तरह से काल्पनिक होता है, लेकिन समाज में होने वाले प्रॉब्लम्स और इनजस्टिस यानी कि अन्याय, इन मुद्दों पर social novel में ज़्यादातर लिखा जाता है और उनकी आलोचना की जाती है यानी कि क्रिटिसाइज़ किया जाता है। social novel में और भी टर्म्स एक्सप्लोर किए जाते हैं जैसे कि क्लास स्ट्रगल यानी कि जाति भेद, पॉवर्टी यानी कि गरीबी, इनइक्वालिटी यानी कि असमानता और साथ ही साथ impact of societal norms on individual यानी कि सामाजिक रीति रिवाजों का मनुष्य पर होने वाला प्रभाव। इन मुद्दों के बारे में social novel में लिखा जाता है। social novel इसलिए लिखा जाता है ताकि समाज में जागरूकता फैले और लोगों में होने वाली प्रॉब्लम्स को लेकर अवेयरनेस क्रिएट हो, अवेयरनेस पैदा हो। social novel एक पावरफुल टूल है जिसके वजह से रीडर्स इनकरेज होते हैं और कभी-कभी प्रभावित होकर समाज में पॉजिटिव चेंज लाने के लिए भी एक्शन लेते हैं। social novel में बहुत सारे कैरेक्टर्स फीचर किए जाते हैं जो कि प्रॉब्लम्स को क्रिटिसाइज़ करने का काम करते हैं, जिसके चलते रीडर्स भी डीपली अफेक्ट यानी कि प्रभावित होते हैं। अब हम देखेंगे फीचर्स ऑफ social novel, जिससे आपको ये नॉवेल समझने में और भी आसानी होगी। तो हमारा सबसे पहला पॉइंट है social novel डिडैक्टिक है। डिडैक्टिक मतलब डिडैक्टिक यानी जिस चीज़ से हमें कोई मॉरल वैल्यू, एथिकल नॉलेज यानी कि नैतिकता सीखने मिलती है। तो ध्यान में रखिएगा कि social novel एक डिडैक्टिक फॉर्म में लिखा जाता है या फिर डिडैक्टिक फॉर्म में होता है। देन हमारा सेकेंड पॉइंट, हमारा दूसरा फीचर यह है कि social novel इसीलिए लिखा जाता है ताकि समाज में हो रही किसी चर्चा और मुद्दों पर राइटर जनता का ध्यान आकर्षित कर सके। देन हमारा point number three, social novel में इंक्लूड होने वाली प्रॉब्लम्स एक बार हम फिर से देख लेंगे, जैसे कि इनइक्वालिटी यानी कि असमानता, पॉवर्टी यानी कि गरीबी, प्रॉब्लम ऑफ रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन यानी तेज़ी से होने वाले औद्योगिकीकरण की समस्याएं, चाइल्ड लेबर यानी कि बाल मजदूरी और वायलेंस अगेंस्ट विमेन यानी कि महिलाओं के खिलाफ होने वाली हिंसा। ये सब टॉपिक्स जो है वो social novel में इंक्लूड किए जाते हैं।
देन हमारा पॉइंट नंबर फोर, social novel का जो प्रोटैगनिस्ट होता है, यानी कि जो लीडिंग कैरेक्टर होता है, मेन कैरेक्टर होता है, वो ऑपरेस्ड क्लासेस से बिलोंग करता है, यानी कि दलित वर्ग से बिलोंग करता है। और इस पूरे नॉवल में उसके प्रति सहानुभूति यानी सिंपैथी की भावना दर्शाई जाती है। अब बात करते हैं बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक की, जो कि है social novel और उनके राइटर। तो आइए social novel के कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। सबसे पहला है पामेला और वर्चू रिवॉर्डेड बाय सैमुअल रिचार्डसन, जो कि 1740 में लिखा गया था और ये नॉवेल जो है वो फर्स्ट एवर social novel भी माना जाता है, तो इसे आप हाईलाइट कर लीजिएगा। देन अगला है Alton Locke by Charles Kingsley, ये नॉवेल जो है वो 1850 में लिखा गया था। देन अगला है Hard Times by Charles Dickens, ये नॉवेल 1854 में लिखा गया था। देन इसके बाद हमारा अगला नॉवेल है The Jungle by Upton Sinclair, ये वाला नॉवेल जो है वो 1906 में लिखा गया था। देन है अनटचेबल बाय मुल्क राज आनंद, ये नॉवेल 1935 में लिखा गया था। और लास्ट है The Grapes of Wrath by John Steinbeck, ये 1939 में लिखा गया था। तो ये तो थे कुछ important novels by famous novelist. I hope आपको ये इन्फॉर्मेशन ज़रूर पसंद आई होगी और अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो do like this video, subscribe the channel and share as much as you can. Till then keep learning. Thank you.